Yes, and I told it to the Prime Minister same evening कि ये हमारी गलती से हुआ है, अगर हम एयरक्राफ्ट दे देते तो ये नहीं होता। तो उन्होंने मुझे कहा कि तुम अभी चुप रहो।
The live TV, sach sabse age.
दोस्तों, पुलवामा हमले ने पूरे देश को हिला के रख दिया था। 2019 का चुनाव भी बीजेपी ने उसके आसपास ही घुमा के लड़ा था, जिसमें हमारे कई सारे जवान शहीद हो गए थे, देश भर के अंदर मातम हुआ था और ये पूरा विषय जो है आज तक जिंदा है। लेकिन अब इस पूरे मामले के अंदर पुलवामा हमले को लेकर जो खुलासा हुआ है वो अब तक का सबसे बड़ा खुलासा कह सकते हैं आप, क्योंकि ये खुलासा किसी और ने नहीं, उस वक्त जो जम्मू कश्मीर के गवर्नर थे, राज्यपाल थे, बीजेपी के दिग्गज नेता सत्यपाल मलिक जी ने किया है। सत्यपाल मलिक जी के इस पूरे के पूरे खुलासे से, इस पूरे बयान से देश भर की राजनीति के अंदर भूचाल आना स्वाभाविक था और हुआ भी कुछ ऐसा ही है, क्योंकि पुलवामा हमला ऐसा है जिसको हमेशा जिनके सवालों से बचने के लिए बीजेपी की मोदी सरकार जो है वो देशभक्ति की आड़ में इसको टालने का काम करती है, इधर उधर लोगों को ले जाने का काम करती है। कभी स्पष्ट जवाब बहुत सारे सवालों का आज तक नहीं मिला है। ये हम संवेद के नवनीत झा ने लिखा है आर्टिकल, न्यूज आर्टिकल, उसमें लिखा है मोदी सरकार की लापरवाही के कारण पुलवामा में शहीद हुए जवान, पीएम ने दी थी चुप्पी साधने की सलाह। ये कहना है सतपाल मलिक का। सतपाल मलिक ने कहा कि सीआरपीएफ ने काफ, काफिला ले जा, काफिला ले जाने के लिए गृह मंत्रालय से पांच एयरक्राफ्ट की मांग की थी, लेकिन गृह मंत्रालय ने मंजूरी नहीं दी। आप खुद सोचिए, तो तब भी आया था, बहुत सारे जगह से उठा था कि एयरलिफ्ट करने की मांग करी थी पर दिया नहीं गया था। पर अब जो, जो खुद कह रहे हैं वो उस वक्त वहां के राज्यपाल थे, बीजेपी के बड़े नेताओं में से एक। रणविजय सिंह जी ने क्लिप डाली है, मैं आपको क्लिप दिखा देता हूं, सुन लीजिए सत्यपाल मलिक जी क्या कह रहे हैं, उसका एक अंश भाग, क्योंकि ये इंटरव्यू the wire को दिया है तो उनका वीडियो का इस्तेमाल करना कॉपीराइट स्ट्राइक की वजह हो सकता है, तो मैं एक सिर्फ अंश भाग आपको दिखा रहा हूं, आप इसको देख लीजिए, पूरा वीडियो आप सोशल मीडिया पे देख सकते हैं। देखिए
Refused to give, yes, and I told it to the Prime Minister same evening कि ये हमारी गलती से हुआ है, अगर हम एयरक्राफ्ट दे देते तो ये नहीं होता। तो उन्होंने मुझे कहा कि तुम अभी चुप रहो।
दोस्तों देखा, ये तो आपने सिर्फ एक अंश भाग था कि मोदी जी ने उनसे कहा कि आप इस पर चुप रहिए। ये पूरा का पूरा मामला रणविजय सिंह लिखते हैं, मैंने प्रधानमंत्री मोदी से कहा पुलवामा आतंकी हमला हमारी गलती से हुआ है, मतलब मोदी सरकार, बीजेपी की सरकार। कौन कह रहा है? उस वक्त के राज्यपाल, कहा के कश्मीर, जम्मू कश्मीर के बीजेपी के बड़े नेता। मैंने प्रधानमंत्री से कहा पुलवामा आतंकी हमला हमारी गलती से हुआ। इस पर पीएम मोदी ने कहा तुम अभी चुप रहो। जम्मू कश्मीर के पूर्व राजयपाल सत्यपाल मलिक, पुलवामा हमले में 40 जवान शहीद हुए थे। सत्यपाल मलिक का कहना है सीआरपीएफ ने एयरक्राफ्ट मांगा लेकिन उन्हें नहीं दिया गया।
इसके ऊपर कांग्रेस ने लिखा है, नरेंद्र मोदी जी पुलवामा हमला और उसमें 40 जाबाजों की शहादत आपकी सरकार की गलती से हुई। अगर हमारे जवानों को एयरक्राफ्ट मिल जाता तो आतंकी साजिश नाकाम हो जाती। आपको तो इस गलती के लिए एक्शन लेना था और आपने न सिर्फ इस बात को दबाया पर अपनी छवि बचाने में लग गए। पुलवामा पर सत्यपाल मलिक की बात सुनकर देश स्तब्ध है। एयरक्राफ्ट की जो बात हो रही है, जो सत्यपाल मलिक साहब ने कहा है, उनका कहना था, मैंने इंटरव्यू देखा, उनका कहना था कि 5 एयरक्राफ्ट की जरूरत थी। मांगा जो था सेना ने वो गृह मंत्रालय से मांगा था, सीआरपीएफ जिसके अंडर में आता है, उन, उस डिपार्टमेंट ने गृह मंत्रालय से मांगा था। राजनाथ सिंह जी उस वक्त मंत्री थे। गृह मंत्रालय ने उनको नहीं दिया, उपलब्ध नहीं कराया एयरक्राफ्ट। उनका कहना था अगर मुझसे सीधे मांगते तो राज्यपाल के तौर के ऊपर मैं उसको मानते हुए उनको एयरक्राफ्ट दिलाने का काम कर देता, लेकिन उनका मांगना केंद्रीय सरकार से था, सीधे मांगा गया था, एयरक्राफ्ट नहीं मिले पांच, जिसकी वजह से मजबूरी में उनको बसेस के रूट से आना पड़ा, बसेस के माध्यम से। आगे अखबारों ने लिखा, सत्यपाल मलिक ने एक खुलासा द वायर को दिया, अपने साक्षात्कार में किया है। सत्यपाल मलिक ने कार-, करण थापर को दिए इंटरव्यू में कहा है कि सीआरपीएफ ने गृह मंत्रालय के काफिले को ले जाने के लिए 5 एयरक्राफ्ट की मांग की थी, लेकिन गृह मंत्रालय ने सीआरपीएफ को एयरक्राफ्ट देने की मंजूरी नहीं दी। सत्यपाल मलिक साहब ने यही कहा कि अगर एयरक्राफ्ट मिल जाता तो यह हमला नहीं हुआ होता। मलिक ने बताया कि हमले वाली शाम को उन्होंने प्रधानमंत्री मोदी को ये बात बताई थी कि शहीदों की जान हमारी वजह से गई है। इस पर प्रधानमंत्री मोदी ने उन्हें चुप रहने के लिए कह दिया। अब यहाँ पर उन्होंने आगे बहुत सी बातें कही हैं। सत्यपाल मलिक ने कहा कि हमले वाले दिन प्रधानमंत्री जिम कॉर्बेट पार्क में शूटिंग कर रहे थे। पीएम मोदी को जैसे ही इस हमले की जानकारी लगी, उन्होंने सत्यपाल मलिक को पार्क से बाहर निकलकर ढा-, ढाबे से फोन लगाया और कहा कि वो बहुत दुखी हैं। इस पर सत्यपाल मलिक ने सारी बात प्रधानमंत्री को बता दी। हालांकि प्रधानमंत्री ने उन्हें यह बात कही, ये बात आगे किसी से कहने से मना कर दिया। आप खुद सोचिए, इतने संवेदनशील मुद्दे पर क्या कार्रवाई थी और क्या क्रिया थी उन लोगों की जिन्होंने इसके नाम पर जम के वोट मांगे। सत्यपाल मलिक ने कहा कि उन्होंने ये बात राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार अजीत डोभाल से भी कही, लेकिन डोभाल ने भी उन्हें चुप्पी साधने के लिए कह दिया। सत्यपाल मलिक ने कहा कि अगर उनके बस में होता तो वो सीआरपीएफ को एयरक्राफ्ट मुहैया करा देते, क्योंकि बस 5 एयरक्राफ्ट की ही तो जरूरत थी। इतने बड़े-बड़े खुलासे हैं, इस वक्त तक तो हिल जाती सरकारें अगर हम उस नैतिक दौर में जी रहे होते जिस नैतिक दौर में प्याज की कीमतों के उड़-, हवा में जाने से, आसमान छूने से सरकारें गिर गई हैं। आगे भी लिखा, सत्यपाल मलिक ने खुलासों पर साक्षात्कार ले रहा है करण थापर ने दोबारा पूछा कि क्या उन्हें पीएम मोदी ने चुप्पी साधने की सलाह दी थी। इसका मतलब तो ये हुआ कि पुलवामा हमले का चुनावी फायदा लेने की कोशिश की गई। इस पर सत्यपाल मलिक ने हामी जताई और कहा कि ये बात आगे न जाने के कारण सरकारी लापरवाही गौण हो गई और सारा दोष पाकिस्तान पर मढ़ते हुए मोदी सरकार ने अपनी जवाबदेही से पल्ला झाड़ लिया और राजनीतिक फायदा ले लिया। तो ये सारी की सारी चीजें जो हैं बहुत ज्यादा हैं। और ये तक उन्होंने इसमें तो आगे ये भी खुलासा किया है कि प्रधानमंत्री मोदी जी भ्रष्टाचार से नफरत नहीं करते हैं, उनको दिक्कत नहीं है। ये भी कहा सत्यपाल मलिक साहब ने कि जो उनके सलाहकार हैं उन्होंने उनको कश्मीर को लेकर सही वहाँ की स्थिति बताई ही नहीं है, उन्हें सही स्थिति पता ही नहीं है। ये बहुत सारी चीज़ें उन्होंने कहा कि प्रधानमंत्री मोदी ने लोकसभा चुनावों के दौरान अपने, अपनी एक सभा में पहली बार वोट डालने जा रहे वोटरों से पुलवामा में शहीद हुए जवानों के नाम पर वोट डालने की अपील भी की थी, ये अखबार ने लिखा है। अब यहाँ पर ये जम्मू कश्मीर के उस वक्त राज्यपाल थे, सबसे ज़्यादा जानकारी राज्यपाल के पास होगी, जाहिर सी बात है। पुलवामा हमले को लेकर बार बार मुद्दा भी उठा। अभी भारत जोड़ो यात्रा जो समापन उसका हो रहा था तो दिग्विजय सिंह जी वहां पहुंचने से पहले उन्होंने सवाल खड़ा किया था कि इतना बड़ा इंटेलिजेंस फेलियर कैसे हुआ, सारी चीज़ें उस पर बीजेपी ने राष्ट्रवाद की आड़ ले ली थी। लेकिन सवाल वही है, 300 किलो आरडीएक्स का पहुंचना, इतना बड़ी मात्रा में आरडीएक्स का जाना और उसका कहीं पकड़ा नहीं जाना, कौन जिम्मेदार है? आज तक कोई जवाब नहीं है। डीएसपी देवेंद्र सिंह जो आतंकियों को ले जाता हुआ पकड़ा गया था अपनी गाड़ी के अंदर जम्मू में, वो कहाँ है, उसके ऊपर क्या कार्रवाई की है, इसके ऊपर भी कोई जवाब नहीं मिलता है। सबसे बड़ी चीज है कि एलजी साहब जो हैं कश्मीर के, उन्होंने इस फाइल को, जो इंक्वायरी की, ब्लास्ट की इंक्वायरी की फाइल थी, उसे बंद क्यों कर दिया? ये लोग सवाल पूछ रहे हैं, बंद हुई है, नहीं हुई है, हुई है तो क्यों हुई है, कोई जवाब नहीं मिलता। और इस सब का फायदा किस राजनीतिक दल को मिला, ये आप अच्छे से जानते हैं। इस वीडियो को आगे बढ़ाइएगा। सत्यपाल मलिक साहब के जो खुलासे हैं ये हिला देने वाले हैं और जवाब जरूर मोदी सरकार को देना चाहिए, क्योंकि बीजेपी के ही एक पुराने नेता जो राज्यपाल सिर्फ कश्मीर के नहीं, जम्मू कश्मीर के राज्यपाल रहे, बिहार के राज्यपाल रहे, गोवा के राज्यपाल रहे, बड़े बड़े खुलासे करते हैं, लेकिन ये सब खामोशी साध लेते हैं। इस वीडियो को आगे शेयर कीजिएगा, व्हाट्सएप ग्रुप्स होंगे उनमें शेयर कीजिएगा, लाइव टीवी को सब्सक्राइब भी कीजिएगा। जय हिंद, जय भारत।
The live TV, sach sabse age.